नमस्कार गुड मोनिंग विध्यार्थी मित्रो वेद डिजीटल एजूकेशन मां हूँ शिरोया कवशिक आपनू हार देख स्वागत करूँचू तो विध्यार्थी मित्रो आपने धोरण बार विशेई गुजराती अने पाट आठ अमर्णात नी यात्रा है ना गया विडियो मा अपने उजोई के वे लेखी काय स्रावन के साड माच थी आ अमर्णात नी यात्रा करवी सरण बने जे अने ए पोते वहला पहुंची गया हता अटले ने संदन वाड़ी चंदन वाड़ी सुधी ज आन चै अने पोता ने यहूं म कुमार ने जगदीप बनने दिक्रावनी साथे पोते आगर जाय से वच्चे रस्ता माईने अठिंग सी नामनू एक कुटूमपणेमने मडे से त्यानू हर्गननू मेदान उचा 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 पहाड़ी विस्तारों अने चारे तरफ टेकरी ओ जेकायने देखानी यहनू वह गाटिली नो अर्थ था छे रूपाड़ो बहु रूपाड़ो वडांक ले छे त्या नदी टटे अटले नदी किनारे अमर नातना जात्राडववो माटे छाप्रा बांदेला छे के अमर नातनी यात्रा करवा माटे आवेला व्यक्तिवो माटे रहवा माटे ना छाप्रा वो त्या बांधेला छे यहले ना ना घर बनावेला अन्ने थोड़ा चा घर पण नजरे पड़े छे चा पिवा माटे ना दुकानो त्या नजरे पड़े छे चंदन वाडी ना छेक पाचला भाग मा बरफ नो पूल छे चंदन वाडी ना पाचलना भाग नी अंदर एक बरफ नो पूल छे ए परवत्नी उपर जामी गईला बरफ नी अंदर कुद्रती गोडाकार बाकोरू उटले चिद्र पाड़ी शेश नदी चंदन वाड़ी तरफ वही आवे छे के आ परवतनी अंदर जेके बरफनो पूल जामी गईलो छे इन आ बाकोरू पाड़ी ने चिद्र पाड़ी ने ये माथी आ चंदन वाड़ी छे अलग शेशन दी चंदन वाड़ी तरह आवी रही छे उनाड उग्र अटले वधारे ताप पड़ता गर्मी पड़ता आ बरफनो पूल कदाज ओगड़ी जेतो हसे लेखी का कहे छे कदाज आ बरफनो पूल वधारे गर्मी पड़ती हसे त्यारे ए ओगड़ तो हसे नदीना काठा उपर एक शांत एकांत स्थड परसंद करी अमे त्यां बेठा लेखी का ये आराम करवा माटे है पूरो खावा माटे है एक नदीना काठा उपर शांत स्थड परसंद करी अने त्यां बेठा पाथा मा शब्द अगड़ा भी गयो पाथा अटले बोपर नू जमनवा पाथ आनेली अटले लावेली तड़ पदा सब्द मा आवशे आनेली अटले लावेली गरम वानगीवो ठंडी पड़ी गया थी के पाथानी अंदर का के हिमाले मा गलावेल फ्रीजनी जरू नौ पड़े गरम वानगी ओड़ी घंडी और गरम बनी घए अब यहा थंडी वानगी गरम बनी घे correspondence तो के आइस्क्रीम ने जे काई गरम इवे ठंडू होई ने इवे गरम पड़ी गई होतु है केटलीक वांग्यों नू शुरुप तो यह उप पल्टाई गई हो बल्टाई गई हो बदलाई गई हो हतु के कई चीज से कई खावानी वस्तु से ते पारखु योग बड़ी ज कदाज शक्य बनेशे पिला कंदोई नी त्या थियान पिला ओटल वाड़ा वाराई जे काई बांध्यायको इगरम अतो इठंडू थे ग्यून ठंडू अतो इगरम पड़वालाई को हतु अने एमाथी कई वस्तु से इने पारखु मुश्केल थाई बन्यू हतु दरोज भाव्यो नो भाव्यानी चिकास करनारा ले चिकना वेडा चिकास करनारा ले चिकना करनारा बन्ने छोकरा वोए ते दिवसे ताजी हवामा घोडा दोड़ावी ने लांबी मजल एक वखतावी यो सब्द मजल सब्द समू माटे पुछासे मजल अटले एक दिवसनी मुशाफरी माटे नू अंतर थवा थी ते विचित्र अने नाम नो आपिशकाई ते वुँ पोजन आनन्ति आरोगी गय वादला दडबण दोड़ता फटा पड़ दोड़ता आवी आकाशना गुमबज मा गुमबज अटले गुमबट आकाशनी अंदर पत्राई गया अनने वर्साद टुटी पड़ियो थोड़ी वार थायो तो कोन जाने क्या थिये वा काला डिबांग वादलाव आवी गया ने तोधमार ठोड़ आफियो दोड़ता अने वर्साद गया ने मर्साद आवी अथिये वाईता बनी जाए जो फटापड़ियो फरी पाचे पवे पखल गां न पहुचे तो आँशाकना चे वोकनाव वहता ये पढ़़ा अने व्यागता बनी जाए तो ते ओड़ अगवा अगर आ वोकडावने वहिनावने ओडंगवा मुस्किल थाई पड़े वड़ी पहाडना उभड़क अटले अधर ताल अधर ताल ढड़ाव माथी कोरी काठेली तैयार करेली पगती वो साकड़ी अन्य लपश्णी बनी जाई तो गोडावने पग सरी जवानों पन संभवतो खरवाज के उपड़ाव जे तैयार करेला रस्ताव हता अधर ताल एकदस लपश्णी अन्य चिकनी बनी जाई तो एक गोडावने पग सरी जवानों सक्केतावतो खरीज एटले पहलगाम पाच्छा पहुची जवानी अमे अधीराय अधीराय उतावड थाई घर भणी एटले घर तरफ जवानू ओवा थी बूल-बूल राजा ने निशात आतरों ने लेखीकाना घोडावना नाम छे बूल-बूल राजा तथा निशात आमे जड़ब पेर दोडवा राजी थेया जड़ब थी पोते पन दोडवा लागिया घोडावन वर्साद मा पलडवानी अमने तो मजावती हती मात्र आमारा केमेर मा पाणी न पेशे तेननी अमने चिंता हती के वर्साद मा पलडवानी लेखी काने न बिना बनने दीक्रावने पलडवानों खुबान दावतो हतो पन यमनी साथे फोटा पाणी न जड़ब पाणी न गुशी जाए के प्रवेशे यमने इटले ने चिंता हती जो केमेर मा पाणी पेशे लागी जाशे तो ये पोते ज के फोटा पाणी आशे अथवा पाणी आशे तो ये पड़से नहीं जेने अमें जर्णाने स्वरूपे जोया हता ते थोड़ा कलाक मा तो कसमस वहती नदियोना रूप मा पलड़ाए गया ज्यारे पोते पहलगाम थे चंदन वाड़ी तरफ जता हता अन्ने रस्ता मा जे व पल्टाए गया तो ये नदिना रूप मा बदलाए गया हता हर घंणू पत्थरायलू विशाण मेदान पाण रूप पल्टो रूप पल्टो ये रूप बदलो करी बेटो हतो आव वक्ते अमें शेश नदिना प्रवानी साथे साथे जता हता लेखे का कहें चे के आव वक्त गया वक्ते तो नदी नी सामय चालता हाता अने आ वक्ते तो नदी नी साथे साथे नदी ना प्रवानी साथे साथे जता हाता वर्षाद जेवा समान धर्म गुण भेरू मित्र मरे जवाती शेश नदी जाने वदू उलाश्वन्ती आनन्द मावी गई हती मारते घोडे दोडते घोडे अने तोध मार वरस ते वर्षादे अमें पहल गाम पहुँचे तोध मार खूब मार पेड़ो होई अटले के खूब वर्षाद पेड़ो होई येवा वरस ते वर्षादे अमें पहल गाम पहुचे त्यारे अमारा सरी रूपर एक तसु तसु अटले इच जगा पन कोरी रही नव हती नवी जग्यावो जोवा मा कुद्रत ना न्यारा अटले अलग रूप भाडवा ना अलग जोवा ना उमंग मा थाक नोतो लागियो क्या कुद्रत ना अलग अलग रूप जोवा मा इमने क्यारे थाक नोतो लागियो पन पहल गाम आविया पची कपड़ा बदले गर्मा गरम कोफी पी ने ओठी पोठी ने पलंग मा सुई जवानू बहु सुखद लागियो क्या फरी पाचा पोते पहल गाम आवी जाई से अने त्यारे गर्मा गरम कोफी पी ओठी पोठी ने पलंग मा सुई जवानू खुबज आनदेने लागियो जिवन नो पन एज प्रकारनो अन्त छेने के लेखी का छेले कहेश जिवन पन आज प्रकारनों अन्त छेने अन्ने तो विद्यार्थे मित्रों आ पाट तमने समझाई गयो होँशे कि लेखी का ये जेकाई अमर नातनी यात्रा दरम्यान येमने चंदन वाडी अन्ने पहलगाम्ती जेकाई सरुवात करी अन्ने वच्चे हरगर्णू मेदान ये प्रकृतिक वातावरोलन सेश नदी अबधा जप्रकार्न वल्णानों साथे अस थड़ो ना नाम पन तमारे नोंद करी लेवा परिक्सामा बधा मोस्ट आइम पी पुछाशे अन्ने आ पाट तमने समझाई गयो होँशे येवी आशा हूँ तमारी पासे राखोचे और ने आधनू सेक्षणी कारिया चे ये इ अबधा जो तो